दोस्तों, सहारा ग्रुप के प्रमुख सुब्रत रॉय का 14 नवंबर यानी मंगलवार की रात को 75 साल की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने मुंबई के कोकिला बेन अस्पताल में अपनी अंतिम सांस ली। सहारा ग्रुप की संपत्तियों में जिसकी सबसे अधिक चर्चा होती है वो है Aamby Valley City, जो महाराष्ट्र के लोनावला में है। लोनावला की पहाड़ियों में बसी इस सिटी में Luxery Life की सभी सुविधाएं मौजूद हैं। यहाँ पर प्राइवेट जेट का Runway भी बनाया गया है। आइए जानते हैं इस Township की खासियत क्या है। Aamby Valley City 10,600 एकड़ क्षेत्रफल में बसी है। इसमें कई बॉलीवुड सितारे और क्रिकेटर के भी अलीशान बंगले हैं। लोनावाला से 23 किलोमीटर की दूरी पर बसी Aamby Valley को भारत की पहली प्लांट हिल सिटी भी कहा जाता है। यहाँ पर अमिताभ बच्चन और सचिन तेंदुलकर के भी बंगले हैं। सुरक्षा की बात करें तो यहाँ पर ट्रिपल लेयर की सिक्योरिटी मौजूद है। यहाँ की खूबसूरती यूरोप के शहरों को भी मात देती है। इसे सुब्रत रॉय का ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जाता है। सहारा प्रमुख ने इसे उनतालीस हजार करोड़ रुपए की लागत से बनाया था। यहाँ पर आवासीय और कॉमर्शियल दोनों संपत्तियां हैं। यहाँ सहारा का प्राइवेट Runway भी है। सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर 2022 में Aamby Valley की नीलामी प्रक्रिया पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। इसका मालिकाना हक अभी भी सहारा ग्रुप के पास है। साल 2003 विश्व कप में पूरी भारतीय क्रिकेट टीम को यहां सात कमरों का डीलक्स अपार्टमेंट दिया गया था, जिसमें सचिन तेंदुलकर, युवराज सिंह, सौरव गांगुली समेत पूरी क्रिकेट टीम शामिल रही। वहीं बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन और उनकी बहू ऐश्वर्या राय का बंगला भी यहां पर है। लोनावाला की पहाड़ियों में बसी इस Township की प्राकृतिक सुंदरता देखने के लिए पर्यटक भी आते हैं। यहाँ लेक और खूबसूरत पहाड़ियाँ भी हैं। इस Township में वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल और स्कूल जैसी सुविधाएं हैं। यहाँ रहने वाले अधिकतर लोगों के पास अपना प्राइवेट जेट है। ऐसे में सहारा ने यहाँ पर प्राइवेट Runway भी बना रखा है। वहीं यहाँ पर होटल्स, गोल्फ कोर्स भी है। इस Township में वाटर स्पोर्ट्स, एडवेंचर स्पोर्ट्स जैसे इवेंट्स होते रहते हैं। इसके अलावा बाइक और कार रेसिंग के लिए भी यहाँ सुविधाएं हैं। सहारा प्रमुख सुब्रत रॉय कभी देश के सबसे बड़े बिजनेसमैन हुआ करते थे। उनके साथ लंबी गाड़ियों का काफिला चलता था। वह मुलायम सिंह और अमरनाथ सिंह के बेहद करीबी लोगों में से एक थे। आज के वीडियो में बस इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।